रोट सेफटी ओडिट के लिए IIT इंजिनियर्स को दी जाएगी ट्रेनिंग, बड़ी संख्या में खुलेंगे ड्राइविंग स्कूल, हर दिन हो रही 462 मौते, देश भर में सड़क हाथ से और उनमें मरने वालों की संख्या में कमी लाने के लिए केंडर सरकार IIT के इंजिनि किया जाएगा, फिर वे एक्सप्रेस वे और नेशनल हाइवे का रोड सिफटी ओडिट कर सड़क परिवहन एवं राजमार मंत्राले को सुझाब देंगे, इससे एक्सप्रेस वे और नेशनल हाइवे के ब्लेक स्पॉट का होगा निस्तारण होगा, बांगलादेश में हिं ग्रह मंत्री के आवास क्रिश्ण में मार्क पर होगी, वहिप के प्रतिनिधि मंदल द्वारा ग्रह मंत्री को ग्यापन सौप कर मामले में भारत सरकार की और से पडोसी देश में हिंदों की सुरक्षा सुनिश्चित करने की मान की जाएगी पेरिस पेरलिम्पिक्स 2024 रेशियो 21 मेडल पहली बार पेरिस में भारत ने तोड़ा रिकॉर्ड पेरिस पेरालिम्पिक्स 2024 के साथवे दिन भारत के लिए एक और बड़ी सफलता आए महराष्ट्रा के मेकेनिकल इंजीनियर सचिन सरजेराओ खिलारी ने मेंस शॉटपुट एट 46 इवेंट में 16.32 मीटर के बेस्ट थ्रो के साथ सिल्व मेडल जीता इस प्रदर्शन से उन्होंने एशियन रिकॉर्ड भी तोड़ा हाला की सचिन केवल 0.06 मीटर के अंतर से गोल्ट से चुग गए दिल्ली ट्रैफिक पुलिस की नई एडवाईजरी 30 दिन तक बंद रहेगी में रोड दिल्ली वासियो और राजधानी आने जाने वाले लोगों के लिए एक महत्वपुन सूचना है दिल्ली पुलिस ने एक ट्रैफिक एडवाईजरी जारी की है जिसके अनुसार मायापुरी फ्लायोवर नारायना से राजा गार्डन कैरिजवे तक की मरम्मत के कारण अगले 30 दिन के लिए इस प्रमुख रोड पर ट्रैफिक बंद रहेगा मरम्मत का काम 6 सितंबर शुक्रवार से शुरू होगा